हेलो फ्रेंड्स, मैं सपना सिंह VEERJI KITCHEN में आपका स्वागत करती हूँ। आज बनाने जा रहे हैं हम लोग एक ऐसी रेसिपी जो कि बहुत ही हेल्दी है और ख़ास करके उन लोगों के लिए है जिनका वेट जो है काफ़ी बढ़ चुका है, जो अपना वेट कम नहीं कर पा रहे हैं। तो इसकी मदद से आप अपना वेट कम कर सकते हैं।
आप इस रेसिपी को डेढ़ से दो महीने तक डिनर की जगह बनाकर खाइए तो आपका वेट जो है काफ़ी कम हो जाएगा।
तो इसके लिए हमने एक गाजर ली है, इसको हमने पतला पतला लंबा लंबा कट कर लिया है। एक बड़ा प्याज, इसको भी हमने लंबा लंबा पतला पतला कट कर लिया है। कैबेज, थोड़ी सी कैबेज ली है हमने, इसको भी पतला पतला लंबा लंबा कट कर लिया है। एक हमने खीरा लिया है बड़े साइज का, इसको भी हमने लंबा लंबा पतला पतला कट कर लिया है। और ये हमने एक शिमला मिर्च ली है छोटी, इसको भी हमने कट कर लिया है पतला पतला और लंबा लंबा। एक टमाटर, जिसको हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। बारीक कटा हुआ थोड़ा सा धनिया, हाफ लेमन, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और ये हमने हाफ टी स्पून चाट मसाला पाउडर लिया है। तो आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बाउल में प्याज डालेंगे, खीरा डालेंगे, ये हमने गाजर ली है उसे भी डाल देते हैं, और हमने ये शिमला मिर्च ली है इसको भी डाल देते हैं, टमाटर भी डाल देते हैं। और इसमें हमने कैबेज ली है उसको भी डाल देते हैं। अब ये सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। देखिए हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें डालेंगे हम हरा धनिया और इसमें नींबू भी निचोड़ देते हैं हम। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। दोस्तों ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है, आप इसको ट्राई करेंगे तो आपका पेट कम हो सकता है। और आप ऐसा नहीं है कि 10-15 दिन के बाद आप बंद कर दीजिए, अगर आप इसको लगातार 1 से 2 महीने तक इसको ट्राई करेंगे तो आपका पेट काफ़ी कम हो सकता है। अब इसमें डालेंगे आप नमक, चाट मसाला पाउडर। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
दोस्तों, आपने देखा कि कितनी झट से हमारी रेसिपी बन चुकी है और आपने देखा कितनी हेल्दी बनाया हमने और आप इससे अपना वेट कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप इसे डेढ़ से दो महीने तक खाइए और अपना वेट कम कीजिए और जब तक आपका पेट कम ना हो जाए, वेट वाले जिससे आप, आपका पेट बढ़ता है वो चीज़ें ना खाएं, अवॉइड करें तो आपका वेट ज़रूर कम हो सकता है। दोस्तों, आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा जो दोस्तों, और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए हमारी वीडियो। थैंक यू दोस्तों।